दोस्तों, मैं काफी दिन से सोच रहा था, मेरे जो रैकेट्स हैं, बैर्मिंटन रैकेट्स वो पुराने हो गया है, मैं कोई निया रैकेट्स लोओ, तो मैंने दो रैकेट्स पर चॉक डाउन किया है, एक रैकेट हो गया, यो निक्स जडार, डिपल वन, यह मैंने अट किया, और दूसरा मेरा हो गया Lining XP 2020 Special Edition काफी सर्च करने के बाद मुझे दूल बैमिंटन रैकेट समझ में आ है जो मैंने चॉक्डाउन किया है काफी इनका लिंक मैं आपसे शेयर कर दूँगा ताकि आपको ज़्यादा नहीं पड़े है इसके लिए बहुत अगाल अलगत प्राइजे से दूसरा मुझे जहां लगा मैंने दो आट किया और यह मैं कार्ट में किया कार्ट में जाने के बाद मैंने क्रॉस चेक किया दोनों अवेलिबल है ओके देन आल प्रोसीड टूबाइ और यह बाइक है मैंने यह मेरा शिप्मेंट आ गया है अमेजन का और आईए बॉक्स खोल के देखते हैं कि इसमें क्या क्या है आई थिंक दोनों बैर्मिंटन इननने साथ में भेज दी है तुप चलिए खोलते हैं आई ज तो मैंने चलो कुछ निया बैर्मिंटन भी आ जाएगा प्लस एक ठोड़ा चेंज भी हो जाएगा ओके ओके यह मेरा बॉक्स खुल गया यॉनिक्स यॉनिक्स यह पूरे फुल कवर में आई कैन सी एन लाइनिंग यह हाफ कवर में है चलो अब खोलते हैं इसको खुलने के बाद देखेंगे कैसा है पहले अपने यॉनिक्स खोलते हैं सुरी दोस्तों मेरे अवास तोड़ी आज बैठी वी है तुम सुरी फो थाट यह मेरे खुला बैग बैग कोले के बाद ओके फाइन राकेट तो अच्छा लग रहा है तोड़ा हलका भी है जो मेरा प्रिवियस राकेट था उसे तो हलका है यह यॉनिक्स बैसिक्ली जड़ यह आइसोमेट्रिक शेप है राउंड बाउट 95-99 ग्राब्स के आसपास होगा और बॉड़ी इसकी अलमुनियम है और यॉनिक्स ब्राइड यह जो आप देख रहे होगे मेरे हाथ के पास यह यहां पर एक स्क्राच कोट दिया हुआ है यह स्क्राच करने में आप स्क्राच किया www.sunrisetnt.com. verify code जो है मैं यहां पर गया यहां पर जाने के बाद यहां पर जो site खुल रही है मैं पहले site पर गया और के जाने के बाद यहां पर मैंने क्रॉस किया इसको पिर मैं यहां पर किया है वेरिफाइए कर चुका हूं तो यहां पर वेरिफिकेशन दिखा रहा है कि आपने वेरिफाइए कर दिया है चलो अब आगे कोलते हैं खोलने में टाइम तो लग रहा है काफी पैकिंग तो अच्छी लग रही है इनकी और रैकेट उठाने में भी काफी अच्छा स्टेबल लग रहा है उठाने में भी हलका ही लग रहा है ग्रिप तो अच्छा है रबर का ग्रिप है और बॉडी भी अच्छी लग रही देखने में थोड़ा सा शाइनी है त्सकुट अच्छा तो है उठाने में फील अच्छा रहा है यह यॉनुक्स की ब्रैंडिंग की वही है और जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें स्ट्रिंग्स में भी अपनी ब्रैंडिंग करके रखिए और यह पूरे फूल कवर में आता है इसमेट्रिक शेप है अलमुनियम बॉड़ी है और मैं बोलूगा बिगनर टू इंटिमीडियर से खेला जा सकता है तो इतना कोई शू नहीं है और अब आई दूसरा ब्रैकेट को कोलते हैं जो होगे हमारा लाइनिंग यह लाइनिंग एकसपी 2020 है स्पेशल एडिशन इसकी भी पैकिंग अच्छी है प्लास्टिक बस एक एक ड्रॉबाइक की थोड़ा स्में हाफ कवर दिया हुआ है यॉनक्स में जैसे हमने दे सकता थे वहां फूल कवर दिया गया था य यह भी आइसोमेट्रिक शेप है एंड इसमें 89-95 ग्रैम्स जो है इसका वेट होगा और इसकी बॉड़ी जो है दुरेनियम है दुरेनियम मीज अलुमिनियम प्लस फेरस तो यह दो कंपाउंड दो मेटल कंपाउंड को मिला के एक बनाया है ओके यह सुनतो रहते हैं मैंने जो पड़ा था इसका डिट्रिस पर लिखा था कि स्माश के लिए अच्छा है राकेट ही है ओके यह ब्रैंडिंग मैं तो बहले चौक गया है यह इसमें क्या है चेट चेट क्या फिर देखा इसमें ब्रैंडिंग की हुई है एक्चली लाइनिंग की तो यह भी ग्रिप ही मैं बोलूँगा और यह भी हलक ही है नोट वेरी हैवी एंड इसमें कवर्स में स्ट्रिंग में भी उन्होंने वो लगा के रखा हुआ एक कागस का फलका सा बोड लगा दिया है जो देखने में अच्छा लग रहा है अलीज मैं लॉन टेनिस भी खेल चुका हूं तो इसम मैं अच्छा लगता है ओके ग्रिप अच्छा है मैट बॉड़ी है यह भी स्टेबल लग रहा है वो तो जब मैदान में उतरेंगे तब समझ में है कान कितने पानी में है ओके यहां पर भी ठीक है उठाने में अच्छे ही लग रहा है एंड इसकी ब्रेंडिंग आप देख स अच्छी लग रही है देखने में रैकेट आप बोलोगे अवर ओर आल दोनोई रैकेट्स अच्छे हैं अपने जगा में दोनोई ब्रैंडड है और अच्छे ब्रैंड्स के आप देखोगा डिटेस जाके मैंने वहा पे लिंक शेयर कर दिया अमेंजन का ताकि आपको आदर नहीं करने पड़े जो रेट्स दिये हैं 10-15 रुपे 20-25 रुपया उपर नीचे हो सकते हैं यह फ्लक्ट्ट्ट करते रहते हैं मार्केट रेट के साब से को स्मैश मैंने मारा यह यूनेक्स का स्मैश यह अच्छा था और यह लाइनिंग का अगर आप देखने जाओ के यूनेक्स की मुझे अच्छी लगी यह मुझे थोड़ा सा लाइनिंग के कमपैरेजन थोड़ा सा हैवी लगा बट इसकी स्टेबलिटी जाद अच्छी है और मुझे मारने में भी जादा असानी हुई और यह दूसरी तरफ हमारा जो लाइनिंग है लाइनिंग में बोलूंगा यह थोड़ा सा योनेक्स से हलका था बट मुझे स्टेबिलेटी अगर देखोंगे योनेक्स मुझे दाद अच्छा लगा तो फाइलली अगर हम देखें हमारा विनर कौन होके आ रहा है केलने के बाद मैं खुद भी एक प्लेयर हूँ स्टेट मैं अपने शौक से कहलता हूँ होबी से तो हमारा फाइनल जो विनर है वह आप देख सेकते हो यो हमारा यॉनेक्स यॉनेक्स हमारा जो है फाइनल विनर आ रहा है तो दोस्तों थैंक यू सो मच पर वाचिंग दिस चैनल और प्लीज मेक्शूर दाट यू सब्सक्राइब और शेर विर्ट यू फ्रेंड्स जिनको थोला सा भी डाउट हो कि कौन सा यॉनेक्स यॉनेक्स या लाइनिंग कोई विन कौन सा राके चूज करूं अंडर 500 रुपीज चुकि कि बजट भी कंस ट्रीन था तो उसमें आप ये विडियो उनको शेर कर सकते हो थैंक यू सो